Hello friends, welcome to our channel. 19 June के Editorial Discussion में बहुत बहुत स्वागत है। और आगे जाने से पहले सबसे पहले आप लोगों को thank you so much, आप लोगों ने बहुत सपोर्ट किया and yes I really need it. And एक और रिक्वेस्ट है आज आप लोगों से कि प्लीज़ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करेंगे, सब्सक्राइब करना है। हालांकि जो वीडियो कल डला था उस पर अभी 400 इवन उससे ज़्यादा व्यूज़ हो चुके हैं, 500 अप्रॉक्स होने वाले हैं, लेकिन आप लोगों को सब्सक्राइब भी करना है चैनल को, because channel new है एज you know, and सिर्फ आपकी वजह से ही ये चैनल आगे बढ़ सकता है और आपको भी इसमें उतनी ही मेहनत करनी पड़ेगी जितनी कि मेहनत हम कर रहे हैं यहाँ पर। तो प्लीज़ यहाँ पे आपको सपोर्ट करना है और जिस तरीके से कल आप लोगों ने अप्रेज किया है उसके लिए really really I am very very thankful to you. तो आइए चलिए स्टार्ट करते हैं आज का डिस्कशन और शुरुआत करेंगे Quotation से। आज का Quotation है MAHATMA GANDHI जी का, be truthful, gentle and fearless. ये एथिक्स में आप यूज़ कर सकते हैं, एथिक्स में कई सारे टर्म्स में या फिर एसे राइटिंग में आप इसका यूज़ कर सकते हैं। अभी का जो माहौल है, आज हम आर्टिकल डिस्कस करेंगे तो उस दौरान भी बहुत सारी बातें हमें पता चलेंगी। MAHATMA GANDHI के कहे हुए कुछ स्टेटमेंट को भी हम पढ़ने वाले हैं, तो ये स्टेटमेंट आपके बहुत काम आ सकता है। और मैं फिर से आप लोगों को बताती हूँ, पहले भी बता रही थी कि एक प्रॉपर नोटबुक में आपको नोट करते हुए जाना है सारे Quotations को, ताकि आप एग्ज़ाम के समय में पैनिक ना करें, ठीक है। तो इसको आपको लिख लेना है। आइए जानते हैं आज के डिस्कशन में क्या इंपॉर्टेंट है और डिस्कशन के ख़त्म होने तक हमें क्या-क्या चीज़ें यहाँ से मिलने वाली हैं। Quotation आपको मिल गया है, कुछ इंपॉर्टेंट बेसिक पॉइंट्स जो कि आपको आर्टिकल को समझने में मदद करेंगे। बैकग्राउंड्स वगैरह को हम जानते हैं साथ-साथ में, और तीन आर्टिकल होगा जिसको डिस्कस करेंगे। और आज हम बहुत इंटरेस्टिंग कहानी सुनने वाले हैं इंडिया चाइना के रिलेशन पर। आखिर क्या हुआ था पास्ट में, क्या हुआ था, कुछ बातें आपको मालूम है पॉलिटिकली तो आपको मालूम है, एक दो अलग डायमेंशन आज हमें पता चलने वाला है जो राइटर ने लिखा है, और वो एक तरीके से बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी है जो आपको मालूम होना चाहिए कि एक पहलू ये भी है भारत और चाइना के बीच में। And a time for empathy, ये आर्टिकल जो है वो इकोनॉमी को टारगेट करके लिखा गया है और इसमें हम कोविड नाइन्टीन से जुड़े हुए जो प्रॉब्लम्स हैं और कौन-कौन से ऐसे सेक्शन हैं जो इसमें uh, काफ़ी ज़्यादा प्रभावित हुए हैं उसके बारे में बात करेंगे। एंड तीसरा आर्टिकल हम देखेंगे इसे सेट, इसमें यह इकोनॉमी के पॉइंट ऑफ व्यू से, लेकिन जो चाइनीज़ प्रोडक्ट का बायकॉट हो रहा है उसका क्या फ़ायदा क्या नुकसान है, तो बहुत ज़रूरी होगा ये आपके लिए जानना, क्योंकि हम लोग कई बार बहुत सारे कैंपेन्स का हिस्सा होते हैं, हम चीज़ों को प्रमोट भी कर रहे होते हैं, बट हमें एग्जैक्टली जो उसके पीछे का कारण है या जो एक्टिविटीज़ चल रही है उसके बारे में एग्जैक्ट पॉइंट्स पता होने चाहिए। सो मेंस के क्वेश्चन भी दिए गए हैं आंसर राइटिंग के लिए। प्लीज़ आप में से जो फ्रेशर हैं वो घबराए ना इन क्वेश्चंस को देख करके। मेंस का जो आंसर राइटिंग का क्वेश्चन होता है उसको देख करके आपको खुश होना है कि ऐसे ही सवाल हमें यूपीएससी में पूछने वाले हैं वो लोग, और आप ऐसे क्वेश्चंस को कैसे फ्रेम करेंगे, है ना। आपको, आप जिस आर्टिकल को पढ़ रहे हैं उसी से आर्टिकल, उसी से एसोसिएटेड आपको क्वेश्चन दिया जा रहा है। तो it's it's very I mean good time जहाँ पे आपको इसके बारे में सोचना है और ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन दिया जाएगा तो उसको सॉल्व करना है साथ साथ में। कल आप लोगों ने बहुत अच्छे अच्छे और प्यारे प्यारे कमेंट दिए हैं, लेकिन उस दौरान कुछ लोगों ने आंसर नहीं दिया है, कुछ लोगों ने आंसर किया भी है कमेंट बॉक्स में। तो प्लीज़ क्वेश्चन का आंसर जो हमारा प्रीवियस पैटर्न था हम उसको नहीं छोड़ेंगे, हम फिर से अपने नॉर्मल कंडीशन में आएंगे और क्वेश्चन का आंसर हम करेंगे कमेंट बॉक्स में। आज से आपको ये ड्यूटी दी गई है और आप इसका आंसर करेंगे, ठीक है। तो आज क्या पता चलेगा, अगर हम बेसिक फैक्ट की बात करें तो आपको Johnson Line 1865 में कहाँ पर ड्रॉ किया गया था ये जानेंगे हम लोग, और Macartney-Macdonald लाइन ये कहाँ पर है, 1899 में इसको ड्रॉ किया गया था। Sino-Indian agreement हुआ था 1993 में, इसमें क्या कुछ हुआ, किस तरीके का हिस्टोरिकल बैकग्राउंड रहा है, तो ये सारी चीज़ें हम जानने वाले हैं आर्टिकल में, ठीक है। अंत तक बने रहना है। एक आर्टिकल आएगा बैटिंग द बुलेट, दूसरा आर्टिकल होगा इजियर सेड और तीसरा आर्टिकल होगा अ टाइम फॉर empathy. बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये सारे आर्टिकल। आंसर राइटिंग के लिए क्वेश्चन देख लीजिए, चार क्वेश्चंस हैं टोटल। मैं ये नहीं कह रही कि आप सारे क्वेश्चन लिखिए, लेकिन प्लीज़ आप एक क्वेश्चन भी ज़रूर लिखें, ये आपके लिए फ़ायदेमंद है। और जो नए हैं या पुराने हैं, अगर आप कहीं से भी ये सोच रहे हैं कि आपको IAS के एग्ज़ाम में बैठना है तो आंसर राइटिंग ही वो एक सेशन है जिसमें जितना आप खुद को स्ट्रॉन्ग करते जाएंगे आप सिलेक्शन के उतना ही करीब पहुंचते जाएंगे, ठीक है। सो घबराना नहीं है, क्वेश्चन को प्यार से पढ़ना है, फिर आप Discussion को सुनेंगे और फिर you will be able to write the answer, ठीक है। तो जब जब Discussion करेंगे उसके बाद फिर हम एक बार देखेंगे क्वेश्चन को क्या पूछा गया है। हिंदी मीडियम के छात्रों के लिए भी क्वेश्चन दिए गए हैं तो आपको भी ट्राई करना है। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में आपको गालवान रिवर पर सवाल पूछा गया है, तो अभी आपको पता है ना बहुत ज़्यादा न्यूज़ में है गालवान रिवर, यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है। दूसरा सवाल शिपकिला, शिपकिला कहाँ पर है, यह है सवाल। और तीसरा क्वेश्चन आपसे पूछा गया है जो लेक हैं जैसे शो मोरीरी है, चंद्रताल है, पोंगोंग शो है, ये सब कहाँ पर सिचुएटेड है, क्योंकि न्यूज़ में है, लगातार न्यूज़ में है और एग्जाम में पूछ लिया जाएगा। थोड़ा सा भी कंफ्यूजन हुआ तो एक क्वेश्चन गलत हो सकता है, इसीलिए बहुत ज़्यादा अवेयर होने की ज़रूरत है।
अब आइए कोचिंग के बारे में जान लेते हैं, क्या प्लेटफॉर्म है, कैसे हम आपकी मदद कर रहे हैं। stepup IAS एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो अभी तक आ, सारे स्टूडेंट को बहुत मदद करता आया है। हालांकि अब ये आ, जो हमारा नया चैनल है IAS DARBAR, यहाँ पर हम इस डिस्कशन को लेकर के आ रहे हैं because of the technical problem. तो आपको बता दें कि कोई किसी भी कोर्स में आपको ज्वाइन करना है तो you are most welcome. Eight seven five zero zero six nine four one nine हमारा कॉन्टैक्ट नंबर है। और अभी ऑफलाइन के लिए आपको कोई भी ऐसी सुविधा यहाँ पर प्रोवाइड नहीं की जा पाएगी क्योंकि सिचुएशन उस तरीके से नहीं है, वो कोविड नाइन्टीन की वजह से सब कुछ ऑफ है। लेकिन ऑनलाइन जितनी भी फैसिलिटीज़ हैं वो अभी आप यहाँ से अवेल कर सकते हैं। तो जानकारी के लिए कॉल ज़रूर करें। आइए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं और हम शुरू करेंगे अपना पहला आर्टिकल इंडिया चाइना के बारे में बात करेंगे। और आज इस आर्टिकल के माध्यम से हमें स्टोरी पता चलने वाली है। क्या है वो स्टोरी, तो ये आप सबसे पहले एसोसिएट कर दीजिए जीएस पेपर थ्री में बॉर्डर एरिया में जो सिक्योरिटी चैलेंजेस हैं उसी का हिस्सा हो जाएगा ये, ठीक है। और जीएस पेपर टू में भी ये आ जाएगा आईआर में कि भारत चाइना जब रिलेशन की हम बात करेंगे तो वहाँ पर भी एसोसिएट हो जाएगा। तो बैकग्राउंड थोड़ा डिस्कस करते हैं, फिर आर्टिकल पर चलेंगे। बैकग्राउंड में हम कुछ इंपॉर्टेंट बाउंड्रीज और लाइंस की बात करने वाले हैं। देखिए, अभी तक कई सारी बाउंड्रीज ड्रॉ की गई हैं। नाइनटीन सॉरी 1865 में एक बाउंड्री को ड्रॉ किया जाता है जॉनसन लाइन के नाम से, इसका नाम रखा जाता है, which put Aksai Chin in Jammu and Kashmir. ठीक है, अभी हम इसको इमेज में भी देखेंगे कि ये लाइन कौन सा था, कैसे ड्रॉ किया गया था। Uh, this boundary was drawn by the British, but due to the some reason was not presented to China. Uh, so China do not approve this boundary. ठीक है, तो इस इस बाउंड्री को चाइना ने मानने से, अप्रूव करने से मना कर दिया। फिर अगला लाइन ड्रॉ किया जाता है 1899 में, ठीक है, और Macartney-Macdonald लाइन इसका नाम रखा जाता है 1899 में। इसको प्रपोज करते हैं चाइना, ठीक है, इसको प्रपोज किसने किया था? ब्रिटिश ने। और इसको प्रपोज किया जाता है चाइना के द्वारा to the British India government. The boundary was supported and accepted by British officials. इसको एक्सेप्ट कर लिया जाता है ब्रिटिश ऑफिशियल्स के द्वारा due to the various reason and the primary reason being that Karakoram mountain formed a natural boundary for this line. ठीक है, तो इस वजह से फिर आगे बढ़ते हैं, आज़ादी के बाद की बात करते हैं। 1958 में क्या होता है, चाइना अपना एक मैप पब्लिश करता है और उस मैप में चाइना ने अक्साई चीन प्लेट्यू को अपने मैप में शो किया as the western stretch of its border as a part of their territory, और अपनी टेरिटरी में दिखाया अक्साई चीन के प्लेट्यू को, जिसको कि फिर इंडिया प्रोटेस्ट करता है और यहीं से कहानी शुरू होती है और बढ़ती जाती है, बढ़ती जाती है, 1962 के वॉर तक पहुंच जाती है बात।
एलएसी पर आकर के रुकते हैं। एलएसी क्या है? लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल, जो लगातार न्यूज में बना हुआ है। Gain legal recognition Sino India agreement, पहले भी हमने डिस्कस किया है, ये एग्रीमेंट साइन किया जाता है 1993 में और इसी में लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल को ड्रॉ किया जाता है। इसको सपोज किया जाता है that the demarcated boundary between the two country, ठीक है। लेकिन एक बात यहाँ पे आपको भूलना नहीं है कि मैकमोहन लाइन भी चाइना और इंडिया के बीच में ड्रॉ किया गया है, ठीक है। तो ये सारी जो boundary है ये लद्दाख वाले अक्साई चीन प्लेट्यू वाले रीजन में ड्रॉ किया जाता है और इसको डिमार्केट भी किया जाता है। लगता है कि अब सारी चीज़ें सामान्य हो जाएंगी, लेकिन फिर से मुद्दा वहीं पहुंच जाता है क्योंकि अभी तक कोई भी ऐसा ऑफिशियल boundary में निगोसिएशन नहीं हो पाया है इंडिया और चाइना के बीच में। Indian government even today claim the boundary similar to the Johnson line 1865। देखिए क्या यहाँ पर एक कंफ्यूजन है या फिर जो दोनों देश निगोशिएट नहीं कर पा रहे हैं आपस में, उसके पीछे कारण है कि भारत आज भी जो जॉनसन लाइन हमने सबसे शुरू में डिस्कस किया था 1865 में, उसको मानता है। वहीं पर चाइनीज गवर्नमेंट जो है वो उनका दूसरा जो लाइन था 1899 वाला, वो उसको फेवर करता है। और इसी बीच ये जो उधेड़ बुन है ये चलता जा रहा है। आर्मीज अक्सर स्टैंड ऑफ कंडीशन में रहती है दोनों देशों की तरफ से और अभी तक सिनो इंडिया बॉर्डर को आसानी से रिजॉल्व नहीं किया जा पाया है। और आज स्थिति ये है कि टेंशन दोनों देश के बीच में बहुत ज़्यादा बढ़ चुके हैं। हमने अपने कई जवानों का बलिदान वहाँ पर देखा और इतना इतनी जो दुखद स्थिति पैदा होती जा रही है, क्या क्या इसको कभी सुलझाने की कोशिश नहीं की गई? क्या कभी ऐसी कोई अपॉर्चुनिटी नहीं आई कि हम दोनों देशों के बीच में इस प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर पाते? तो आज इसी सवाल का जवाब हमें मिलेगा इस आर्टिकल के माध्यम से और एक बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी भी हमें यहाँ से पता चलने वाली है। देखिए वो जो अभी हम डिस्कस कर रहे थे बॉर्डर लाइन को, वो यहाँ पर है। ये ग्रीन लाइन जो आप देख रहे हैं that the Indian line of perception, और ये जो ऑरेंज टाइप का लाइन आप इसको देख रहे हैं ये जॉनसन लाइन है। ये जो आप ब्लू तरीके से देख रहे हैं ये जॉनसन लाइन है। और दूसरा वाला जो लाइन है ये इसको परसेप्शन कौन मानता है? चाइना। चाइना का कहना है कि यहाँ से चाइना का हिस्सा शुरू होता है और ये है एलएसी, ठीक है। तो ये अलग अलग अभी इस पर बहुत ज़्यादा विवाद चल रहा है और देखिए आगे चल करके क्या होता है। अभी हम बात करते हैं आज के आर्टिकल पर जिसको जानना बहुत ज़रूरी है। So 3488 kilometer long LAC doesn't exist on map or on the ground. ये जो LAC है, लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल है, उसमें इतना ज़्यादा कंफ्यूजन है कि दोनों देश अपने अपने तरीके से अपना अपना परसेप्शन रखते हैं एलएसी को लेकर के और अभी तक इस मुद्दे को रिजॉल्व नहीं किया गया। गालवान वैली में जहां पहले भी स्टैंड ऑफ की कंडीशन बरकरार थी, वहां पर आज फिर से ये सिचुएशन अराइज हो चुकी है। वो दोनों देश, देखिए दोनों देश एक तो एंशिएंट सिविलाइजेशन है, इंडिया चाइना दोनों ही, दोनों ही आज न्यूक्लियर पावर्ड नेशन है, keep their boundary dispute unresolved forever. क्या आपको लगता है कि ये अपना जो boundary dispute है उसको रिजॉल्व नहीं कर पाएंगे कभी भी? दूसरा सवाल ये उठाते हैं इस आर्टिकल के माध्यम से, as dictated by the wisdom of two ancient civilization decide to coexist peacefully by harmonizing our territorial claim through the mutual concessions. क्या ये जो अपने अपने तरीके से ये लोग इतने बड़े सिविलाइजेशन, इतना एंशिएंट सिविलाइजेशन, एक तरफ भारत और एक तरफ चीन, क्या ये अपने टेरिटोरियल क्लेम को पीसफुली रिजॉल्व करने में सक्षम नहीं है? और तीसरा सवाल ये है कि was there a time when India and China could have followed such a wise course that clinched the boundary settlement? क्या कभी कोई ऐसा समय था जब इन दोनों देशों के बीच की जो प्रॉब्लम है उसको रिजॉल्व किया जा सकता था? तो इसी मुद्दे पर डिस्कशन आज होना है। No compromise stance on LAC. आपको बता दें आज मीडिया, जनता, हर कुछ ये, हर कोई ये कह रहा है कि एलएसी यानी लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल जो है वहां पर कोई कॉम्प्रोमाइज ना करे सरकार, किसी भी तरीके से कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं होना चाहिए, ठीक है। और अब ये भी बताते हैं कि जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है वो इसी चीज़ को अडॉप्ट कर रही है, जो उनके फॉलोअर हैं वो लगातार प्रधानमंत्री से ये अर्ज कर रहे हैं कि कोई कॉम्प्रोमाइज़ ना किया जाए, और इसी चीज़ को देखते हुए ये इस डिस्प्यूट को लगातार आगे एक्सटेंड किया जा रहा है, बल्कि उस पर कोई भी मसले पर उसका, उसको कोई भी सुझाव ऐसा नहीं दिया जा रहा जहाँ पे कि चीज़ों को रिजॉल्व कर दिया जाए, राइट। तो एक 1960s की बात करते हैं ये कि जब वहाँ पर एक अपॉर्चुनिटी आई थी भारत सरकार के पास, हम इसको आगे डिस्कस करेंगे, उस अपॉर्चुनिटी को हमने वहाँ पर छोड़ दिया था। China offered as workable solution but India rebuffed the offer. China ने एक सॉल्यूशन दिया था, एक हिस्टोरिक अपॉर्चुनिटी मिली थी the then prime minister Jawaharlal Nehru साहब को, लेकिन उन्होंने उस, उस अपॉर्चुनिटी को एक्सेप्ट करने से मना कर दिया था। और क्योंकि, क्योंकि तब भी यही बात थी कि इंडिया की टेरिटरी और सॉवरेनिटी पर कोई भी कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करना है, नो कॉम्प्रोमाइज़ करना है। और यहाँ पर ये जो आर्टिकल हम डिस्कस कर रहे हैं इसमें एक अलग एंगल है, आपको इस बात को समझना है कि पीछे क्या हुआ था, क्या ऑफर दिया गया था, और ये जो डिस्प्यूट आज है एलएसी में और इसकी वजह से जो इतना नुकसान हो रहा है इकोनॉमी का, या सबसे बड़ी बात है कि ह्यूमन पावर का, वो उसको रिजॉल्व किया जा सकता था पीछे, लेकिन उसको हम रिजॉल्व नहीं कर पाए थे। तो देखिए अग्रेशन बढ़ता गया और 1962 में चाइनीज वॉर होता है, एग्रेशन होता है, और उसके बाद की जो कहानी है वो आपको मालूम है। तो आइए जानते हैं क्या हुआ था। एक पैकेज डील लेकर के आता है चाइना और यहाँ पर इंडिया में विजिट करते हैं चाइनीज प्रीमियर जाओ एनलाई।
उन्होंने विजिट किया 1960 में और देखिए उन्होंने क्या कहा। <coughs> उन्होंने कहा I have come here to seek a solution, not to repeat argument. उन्होंने कहा कि मैं यहाँ पर एक सॉल्यूशन चाहता हूँ। भारत आने का उनका मकसद सॉल्यूशन लेकर के आने का था, ना कि उसी आर्ग्यूमेंट को फिर से बढ़ाने का था जो इतने दिनों से चलता आ रहा था। तो the then prime minister और चाइना के बीच में ये डिस्प्यूट तब से था। तो आप जब थोड़ा हिस्ट्री में जाकर के उस समय में देखेंगे, 50 से 60-65 के दशक में जाकर के देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि एक अजीब सी स्थिति थी। एक तरफ तो हम भारत चीनी भाई भाई का नारा लगा रहे थे, दूसरी तरफ boundary dispute चल रहा था, तीसरी तरफ अलग-अलग पॉलिसीज़ अपनाई जा रही थी दोनों देशों के द्वारा, और अंत में ऐसा हुआ कि एक युद्ध की स्थिति पैदा हो गई। तो पैकेज डील कुछ इस तरीके से था जिसमें कहा गया कि जो अरुणाचल प्रदेश का हिस्सा है वो इंडिया के पूरी कंट्रोल में होगा और उसको चाइना एक्सेप्ट करेगा, और जो अक्साई चीन का हिस्सा है उसको चाइना के कंट्रोल में दे दिया जाए। तो ये जो दोनों एक्सचेंज ऑफर एक तरीके से था कि फुल अरुणाचल प्रदेश को इंडिया का सॉवरेन टेरिटरी मान लिया जाएगा और अक्साई चीन को चाइना को दे दिया जाना चाहिए। ठीक है, ये एक पैकेज डील आता है उस तरफ से। लेकिन, लेकिन उस समय में ऑब्वियसली जितने भी मीडिया पर्सनल्स थे या बाकी लोग थे, देखिए उस समय के जो एम्बेसडर थे इंडिया के former ambassador to China R K Nehru, उन्होंने बताया कि वहाँ पर क्या कहा गया था। That our friendship is most important thing, he told R K Nehru. ठीक है, चाइना में ये बात कही गई थी कि जो फ्रेंडशिप है वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट है उनके लिए। Why did India reject this offer? तो भाई इंडिया ने क्यों रिजेक्ट किया इस ऑफर को, जो कि uh, ये ऑफर वहाँ से चाइना से भेजा गया था एक पैकेज डील की तरह। 20 घंटे की पूरी uh, वार्ता हुई, टॉक हुआ पीएम नेहरू के साथ, लेकिन ऑब्वियसली चाइना को यहाँ से खाली हाथ लौटना पड़ा क्योंकि उनके ऑफर को रिजेक्ट कर दिया गया था। ठीक है, रिजेक्ट करने के पीछे का कारण क्या था? कारण था बिल्कुल वही था, नो कॉम्प्रोमाइज, कॉम्प्रोमाइज नहीं कर सकते। एक बहुत इंटरेस्टिंग बात आपको बताती हूँ कि नेहरू साहब ने क्या कहा था इस पर। नेहरू साहब ने कहा था, इफ आई गिव देम, यानी Chinese, that Aksai Chin, I shall no longer be prime minister of India, I will not do it. मतलब उन्होंने इसलिए उसको स्वीकृति नहीं दी थी उस पैकेज डील को, क्योंकि उनको ये लगता था कि उसके बाद वो प्राइम मिनिस्टर नहीं रह जाएंगे। और ऑब्वियसली उस समय के जो ऑपोजिशन लीडर थे, यहाँ पर वो अटल बिहारी वाजपेयी जी का भी जिक्र करते हैं। और जो राइटर हैं, बहुत इंटरेस्टिंग बात है कि वो अटल बिहारी वाजपेयी के साथ उन्होंने काम किया है। और उसके बाद जब ये प्रधानमंत्री बनते हैं वाजपेयी साहब, तो तब इन्होंने एक ऐसा ही ऑफर चाइना के साथ दिया था और इनका भी तब ये, इनकी जो सोच थी वो डिफरेंट हो गई थी। जब ये प्राइम मिनिस्टर बने थे, इन्होंने पूरी तरीके से कोशिश की थी कि चाइना इंडिया के बीच में जो ये boundary dispute है उसको रिजॉल्व कर दिया जाए, परमानेंटली रिजॉल्व कर दिया जाए, ठीक है। उसके बाद कई सारे हिस्टोरियन आए, जैसे कि श्रीनाथ राघवन है, उनका कहना है कि एक अपॉर्चुनिटी मिली थी भारत को जिसको कि मिस कर दिया था उस समय में, और उस अपॉर्चुनिटी को हमें यूज़ करना चाहिए था। और उसके बाद जो 1962 में वो वॉर की स्थिति पैदा हुई वो नहीं होती, और आज जिसको हम भुगत रहे हैं ये सारी स्थिति आज पैदा नहीं होती। ये बहुत सारे हिस्टोरियन का भी पहले मानना है। सो कॉन्सिक्वेंस, फोर कॉन्सिक्वेंस हो सकते थे, ठीक है। अगर उस कॉम्प्रोमाइज़ को मान लिया जाता, एक्सेप्ट कर लिया जाता, तो उसके क्या कॉन्सिक्वेंस थे, ये बहुत इंटरेस्टिंग है, आप आंसर राइटिंग में भी इसको यूज कर सकते हैं। देखिए पहला क्या था, that India and China after some negotiation could have fixed the boundary permanently. इस निगोशिएशन के बाद ये जो boundary dispute है वो परमानेंटली रिजॉल्व हो जाता, पहली चीज़। दूसरी चीज़ कि किसी भी ऐसे वॉर लाइक जो कंडीशन क्रिएट हो जाती है और हर दूसरे तीसरे साल ये स्थिति पैदा हो जाती है। 2013 से हम देख रहे हैं कि अग्रेशन बहुत बढ़ता जा रहा है, 13, 17 और फिर ये 20 और इवन 2014 में भी स्थिति पैदा हो गई थी। तो ये वॉर लाइक कंडीशन जो है वो नहीं होता। तीसरा क्या कॉन्सिक्वेंस था, that there would have been no recurring face off along with the dispute LAC. LAC को लेकर के कोई ऐसा विवाद जो आज है वो नहीं होता, जो आज 2020 में हम ये देख पा रहे हैं वो नहीं अराइज होता। चौथा एक इम्पॉर्टेंट बात यहाँ पर बताते हैं कि उस समय में अगर इस डील को इंडिया एक्सेप्ट करता तो आज जो जम्मू एंड कश्मीर पर आप देखते हैं कि जब भी भारत कोई भी अपना कानून बनाता है या कोई भी स्टेप लेता है तो चाइना पाकिस्तान का पक्ष लेता है, राइट। तो इन सब डिस्प्यूट से हम वहाँ पर बच सकते थे और एक अच्छी डील थी जिसको कि एक्सेप्ट किया जा सकता था अकॉर्डिंग टू द राइटर. यहाँ पे हम जितनी भी बातें कर रहे हैं वो इस आर्टिकल के माध्यम से कर रहे हैं। ये सब एक एंगल है, राइट। यहाँ पे ज़रूरी नहीं कि आप हर चीज़ को अपने आंसर में लिखो, बट आपको एक मालूम होना चाहिए कि आखिर पहले क्या हुआ था, कौन सा पैकेज लेकर के आए थे, क्या कहा गया था, राइट, और हमने कैसे उसको एक्सेप्ट नहीं किया था और एक्सेप्ट नहीं करने की वजह से क्या कुछ निगेटिव और पॉजिटिव क्या कॉन्सिक्वेंसेस रहे हैं, उस पर हमें सोचना है। तो इसलिए आर्टिकल को हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं। तो आपको बहुत ही अनबायस्ड होकर के, न्यूट्रल होकर के आर्टिकल को लेना होता है, right. Good and bad has happened both sides. तो उसके बाद क्या हुआ, कई सारे समिट्स हुए, हमने डिस्कस किया था एक दिन, कई सारे एग्रीमेंट्स हुए और दोनों ही देशों की तरफ से गुड एंड बैड की जो कंडीशंस है वो लगातार बनती रहती हैं।
और that public should ask themselves in any future resolution of India-China boundary dispute, can India secure a better outcome than uh, what Zhao had proposed to Nehru? जो नेहरू साहब को उस समय प्रपोजल दिया गया था, क्या उससे अच्छा कोई प्रपोजल हम लेकर के आ सकते हैं? क्योंकि ये युद्ध तो ऑब्वियसली कोई मसला नहीं है, किसी भी आ, किसी भी ऐसे प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं है। और इस तरीके के स्टैंड ऑफ बार बार होना और इकोनॉमिकली जो क्राइसिस अराइज होती है, स्ट्रेटेजिकली क्राइसिस अराइज होती है, इसको बार बार फेस करना ऑब्वियसली एक सही तरीका नहीं होगा। और इसको कैसे हम रिजॉल्व करें, इसके लिए क्या बेस्ट आउटकम हो सकता है? Can India ever drive China out of Aksai Chin? वो हिस्सा जहाँ पर एक तरफ चाइना ने अब अलग अलग तरीके से चाइना घुसपैठ करता है या फिर कंस्ट्रक्शन करने की कोशिश करता है या फिर अपना दबदबा जमाने की कोशिश करता है, दूसरी तरफ चाइना का अलग अलग प्रोजेक्ट जो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर से होकर के निकल रहा है, क्या वहाँ इन, वहाँ से इंडिया उनको हटा हटा पाएगा? ये सब सवाल हैं जो आर्टिकल के माध्यम से पूछे जा रहे हैं। And can China ever do same to India in Arunachal Pradesh? और uh, क्या यही सेम कंडीशन जो अभी लद्दाख में राइज हो रही है वो अरुणाचल प्रदेश में भी पैदा हो सकती है? क्योंकि ये जो नो कॉम्प्रोमाइज स्टैंड पर गवर्नमेंट टिकी हुई है because of the public demand, because of the media demand, and इतना बड़ा, इतना एंशिएंट सिविलाइजेशन, इतना बड़ा नेशन जो एक दूसरे के को अगर कोऑपरेट करे तो हम कहीं से कहीं पहुंच सकते हैं। और आज आपस में इतना बड़ा विवाद दोनों देशों के लिए नुकसानदेह है। क्या इस हर चीज़ का सोल्यूशन निकाल पाना आसान होगा? सो, जो प्रेजेंट गवर्नमेंट है उनको इस तरफ सोचने की ज़रूरत है और उनके पास एक चॉइस है। आर्टिकल में राइटर कह रहे हैं कि उनके पास एक चॉइस है, ये प्रेजेंट गवर्नमेंट को कह रहे हैं कि जिस तरीके से नेहरू साहब को अपॉर्चुनिटी दी गई थी उन्होंने उसका यूज़ नहीं किया था, क्योंकि उनको एक डर था कि आ, उनकी जो सरकार है वो चली जाएगी। तो अभी पॉलिटिकल ओरिएंटेड ना होकर के, कल आपको याद होगा हमने एक और डिस्कस किया था कि जब बात भारत की सिक्योरिटी की आ जाए तो वहाँ पर सिक्योरिटी के पर्सपेक्टिव से सोचना ज़रूरी है, ना कि पॉलिटिकल पर्सपेक्टिव से। और आज कई सारी ऐसी चीज़ें हुई हैं इन दिनों जहाँ पर पॉलिटिकल पर्सपेक्टिव बहुत ज़्यादा होता है रादर देन स्ट्रेटेजिक पर्सपेक्टिव। तो इसीलिए चाहे कोई भी सरकार हो, चाहे कोई भी गवर्नमेंट, चाहे कोई भी पॉलिसी मेकर्स हो, उनको इस बात को हमेशा ध्यान में रखना चाहिए कि जो स्ट्रेटेजिक सुपीरियरिटी है और सोवरेनिटी है उन हर चीज़ पर फोकस करना ज़्यादा ज़रूरी है rather than the political aspect. ठीक है, तो इस पर आपको क्वेश्चन दिया गया है, सोचना है। अभी तक कई सारे आर्टिकल हमने डिस्कस किए इंडिया चाइना पर। आप हर किसी के एंगल को जो भी आपको याद आ रहा हो अपने आंसर में लिख सकते हैं। और ये जो आर्टिकल हमने डिस्कस किया, हो सकता है कि यहाँ से आपको एक ही पॉइंट मिल जाए आंसर में डालने के लिए, लेकिन वो भी काफ़ी होगा।
आइए अगला आर्टिकल डिस्कस करते हैं, टाइम फॉर empathy. बहुत ही अच्छा आर्टिकल है, इकोनॉमी से आप इसको एसोसिएट कर देंगे जीएस पेपर 3 से। देखिए इसमें क्या कह रहे हैं राइटर। सबसे पहले तो इनका कहना है कि कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक जब से आया तो उसने सारी चीज़ों को तहस नहस कर दिया। कई सारी फैमिलीज़ हैं जो आज सड़क पर आ गई हैं, वो अपने घर तक जाने के लिए वो पैदल जा रहे थे और माइग्रेंट लेबर की सारी समस्याएं आपके सामने आई। और इंडिया की बात करें तो यहाँ पर अनएम्प्लॉयमेंट बहुत तेज़ी से बढ़ा और एक के बाद एक कई तरीके की स्ट्रगल हमें फेस करने पड़ रहे हैं because of this COVID nineteen. And we must realise that this is a critical moment. ये जो समय है ये इतना आसान नहीं है, ये बहुत क्रिटिकल मोमेंट है और इस समय में हमें उसी, उसी empathy को फील करने की ज़रूरत है। देखिए आपको पता है ना सिंपैथी और empathy में डिफरेंस। Empathy ये वर्ड आपके एग्जैक्टली एथिक्स के पेपर में लिखा हुआ है, तो ध्यान दीजिएगा। Empathy का मतलब होता है कि जब आप उस व्यक्ति की जगह पर खड़े होकर के सोचते हैं, जब आपको उतना ही पेन फील हो रहा होता है, ठीक है, जब आप उसके सिचुएशन में रह करके देखते हैं तो आप empathy को शो करते हैं। तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि यहाँ पर हमें सिंपैथी नहीं बल्कि empathy की ज़रूरत है। वो लोग जो आज इतने परेशान हैं, जिनको इकोनॉमिक क्राइसिस आ गई है, हेल्थ क्राइसिस आ गई है, उस उनके लिए हम क्या कर सकते हैं, उनके लिए सरकार क्या कर सकती है, इसको सोचने की ज़रूरत है। किसी को डिसअपॉइंट यहाँ पर ना किया जाए। जितने भी लोगों को आ, हम हेल्प कर सकते हैं वहाँ पर हेल्प करना चाहिए, because ऐसे बहुत सारे देश हैं जो अभी कोविड नाइन्टीन का सेकेंड वेव भी झेल रहे हैं। So various other challenges in India. अब इंडिया की बात करते हैं, अदर कंट्रीज़ को छोड़ करके अगर इंडिया पे आएँ तो एक तो यहाँ पर अलग-अलग तरीके के चैलेंजेस हैं। कोविड नाइन्टीन के पहले बहुत सारे बदलाव किए गए थे, आपको याद होगा, लेकिन कोविड नाइन्टीन जब से आता है तो क्या हुआ, माइग्रेंट जो लेबरर हैं उनकी प्रॉब्लम, साथ में मिलियंस ऑफ पीपल, कुछ ऐसे जो सेल्फ एम्प्लॉयड पीपल थे, इंडिविजुअल्स, उन सभी को आज इकोनॉमिक क्राइसिस झेलनी पड़ रही है। और साथ ही इस, इस पेंडेमिक की वजह से बहुत सारे लोगों की जानें जा रही है, हम लाइफ को खो रहे हैं। साथ में हंगर जैसी समस्याएं भी बहुत जगह पर देखने को मिल रही हैं। एक वल्नरेबल सेक्शन जो है सोसाइटी का, वो इन सारी चीज़ों से लड़ रहा है आज आपके सामने। And many of them have travelled great distance drive by the abject poverty to find work. बहुत सारे ऐसी इवन महिलाएं हैं, ऐसे माइग्रेंट वर्कर हैं, गरीब लोग हैं जिनको कि आज काम नहीं मिल पा रहा, जिनको कि कोई ऐसा सोर्स ऑफ इनकम नहीं मिल पा रहा कि वो अपने आप को फिर से रिवाइव कर पाएँ और वो अपना इवन जो बेसिक नेसेसिटीज़ हैं उनको भी पूरा कर पाएँ। तो इंडिया में एक साथ कई तरीके के चैलेंजेस को फेस करना पड़ रहा है। ये पॉलिटिक्स करने का समय बिल्कुल भी नहीं है। इस समय बहुत अच्छे से सोचना होगा हर किसी को कि it is not the time for politics. यहाँ पर बेस्ट आइडियाज़ और एक्शन की ज़रूरत है कि कैसे हम मोस्ट वल्नरेबल पीपल को बचा पाएँ अपनी सोसाइटी में, उनको आज ये जो चैलेंज है उसको अपॉर्चुनिटी में क्रिएट कर पाएँ, ट्रांसफॉर्म कर, ट्रांसफॉर्म कर पाएँ पूरी इकोनॉमी को, इस पेंडेमिक के से उनको बचा पाएँ, ये बहुत ज़रूरी है। बिफोर द पेंडेमिक हैपेंड, अब देखिए क्या हुआ कि ये तो पेंडेमिक कोविड नाइन्टीन आता है और अभी ये सारी चीज़ें बंद हो जाती है, इकोनॉमिक क्राइसिस हो जाता है, लेकिन इसके पहले 2016 से बहुत सारे बदलाव किए गए। चूँकि हम इकोनॉमी का आर्टिकल डिस्कस कर रहे हैं तो आपको याद होगा कि वन ऑफ द मोस्ट जो बहुत बड़ा चेंज आप कह सकते हैं, इकोनॉमिक चेंज भारत में लाया गया था, जीएसटी को इम्प्लीमेंट किया गया, डीमोनेटाइजेशन किया गया, ठीक है, बहुत सारे और चीज़ों को बदला गया, कई सारी कानूनों को बदला गया इन दिनों 2016 के बाद से। और अब देखिए क्या स्थिति हो रही है, अगर आप जीडीपी के टर्म्स में बात करते हैं तो वो काफ़ी नीचे चला जाएगा अभी तो 11 साल में ऐसा पहली बार होगा जब जीडीपी का जो अभी प्रोजेक्शन है वो तो बहुत नीचे एस्टिमेट किया जा रहा है। इवन कुछ ऐसे ऑर्गेनाइजेशन है जिन्होंने निगेटिव में भी इसको एक्सेस कर लिया है, राइट। तो अभी इकोनॉमी की स्थिति बहुत ज़्यादा ख़राब और होने वाली है और पेंडेमिक के बाद हम काफ़ी इवन लॉस भी करने वाले हैं। जैसे कि जो फॉरेन कैपिटल की अगर बात कर लें तो मार्च में ये 16 बिलियन डॉलर था एंड अनएम्प्लॉयमेंट की बात कर लें तो 23.8% पहुंच गया, हाईएस्ट रिकॉर्ड अभी तक का अप्रैल में अनएम्प्लॉयमेंट को यहाँ पर एक्सेस किया गया। Indian export drop by 60%, भारत से जो सामान बाहर जाता है वो नीचे आ गया 60% तक, ऑफ द बिगेस्ट ड्रॉप अभी तक का। और our growth will plummet to an all time low since the India independence. और ये पहली बार हो रहा है जब ग्रोथ इतने इतना नीचे चला गया हो। uh, ये जो स्थिति है हालांकि पूरे विश्व में आई हुई है, लेकिन भारत इसको कैसे निपटेगा, भारत में भारत की इतनी बड़ी जनसंख्या है, इतना ज़्यादा डाइवर्सिटी है, इसमें हम कैसे इस चैलेंज को अपॉर्चुनिटी में क्रिएट करेंगे, इस बात पर फोकस करना ज़्यादा ज़रूरी है। A time of crisis is the time of empathy, ये बहुत अच्छी बात है, इसको आप लिख सकते हैं क्योंकि आपको एक बात बता दें कि क्वेश्चन ज़रूर पूछा जाएगा इन टॉपिक के ऊपर। यहाँ पर आप MAHATMA GANDHI जी के स्टेटमेंट को ज़रूर याद रखिएगा। जब भी आप ऐसा आंसर लिख रहे हों तो वहाँ पर इसको आपको लिख देना है या ऐसे में लिख देना है, Recall the face of poorest and weakest man you have seen and ask yourself if the step you complete is going to be any use of use to him. आप उस गरीब इंसान, उस कमज़ोर इंसान का चेहरा याद कीजिए और आप ये सोचिए ये जो कदम आप उठा रहे हैं क्या ये उसको फ़ायदा पहुंचाएगा। अगर ये उस इंसान को फ़ायदा पहुंचाएगा तो इसका मतलब आपके द्वारा उठाया गया कदम बिल्कुल ठीक है वो, और आपकी इकोनॉमी में, आपकी कंट्री में वो हर इंसान को मदद पहुंचाएगा।
The hope of building a nurturing economy. So आगे क्या करना है, अपनी इकोनॉमी को नर्चर करना है, अच्छा बनाना है, इकोनॉमिक एंड पॉलिटिकल पॉलिसीज को और स्ट्रांग बनाना है। और एक बहुत अच्छा एंगल यहाँ पर ये डिस्कस कर रही हैं कि आज हमारी सोसाइटी में एक और प्रॉब्लम अराइज हो गई है, वो क्या है, इंटॉलरेंस, वो क्या है, वायलेंस। इससे दूर जाना है, हमें अपनी सोसाइटी को अच्छा बनाना है, स्ट्रांग बनाना है, सेक्युलर सोसाइटी को यहाँ पर इंक्लूसिव और इसको नर्चरिंग ग्रोथ प्रोवाइड करना है, जिसमें कि all religion, caste, race, gender, हर किसी को फ़ायदा मिले, हर किसी को नर्चरिंग मिले। क्योंकि आप इमेजिन करो, अगर बचपन में अगर इन्फेंट को नर्चर नहीं किया जाएगा तो वो आगे बढ़ कर के आज उस मुकाम तक नहीं पहुंच पाएगा। तो इसीलिए हमारी इकोनॉमी के, हमारी सोसाइटी के हर उस इंसान को हमें नर्चर करना है, हर उस, हर उस कास्ट, रेस, जेंडर को हमें नर्चर करना है जिसको इसकी ज़रूरत है। और ऐसे में जो, जो भी ये ऐसे बिहेवियर हैं जो वायलेंट हैं या, या जो बहुत इंटॉलरेंट बिहेवियर है उसको हमें ख़त्म करना है। पॉवर्टी, अनएम्प्लॉयमेंट ऑब्वियसली बहुत बड़ी तादाद में बढ़ते जा रहे हैं, इंटॉलरेंस, वायलेंस और ख़ास करके एक जो एनवायरमेंटल कैटास्ट्रॉफ है वो भी क्रिएट हो रहा है। तो इन सभी को, इस, इन हर क्राइसिस को हमें ख़त्म करना है। आगे कहा जा रहा है we have hope for India's future. हमारे पास एक होप है कि अपने फ्यूचर को अच्छा कर सकते हैं, नेचर के जो नेशन का कल्चर है उसको और स्ट्रॉन्ग बना सकते हैं। And we should strive to create a society that respect knowledge, science, technology and culture. यहाँ पे हमें नॉलेज, साइंस, टेक्नोलॉजी, कल्चर के उसी हर एक टहनी को स्ट्रांग बनाना है जो सोसाइटी को और आगे प्रॉस्परस बनाएगा, ग्रोथ प्रोवाइड करेगा। कंक्लूजन का कहना है कि आगे हमें एम्बिशियस अपना, अपने आप को एम्बिशियस रखना है और इंडिया को रिचेस्ट नेशन बनाना है, ये ना सोच करके इंडिया को स्ट्रॉन्गेस्ट नेशन बनाना है। आत्मनिर्भर भारत का वो जो सपना है आपको उस पर जाके फोकस करना है। आप कैसे इसको सेल्फ डिपेंडेंट बना सकते हैं, सेल्फ रिलायंट बना सकते हैं और पूरे वर्ल्ड में इंडिया की, की जो पोजीशन है उसको कैसे और नर्चर कर सकते हैं, इसके बारे में सोचना है, पॉलिसी मेकिंग करनी है और अच्छी अच्छी इकोनॉमिक पॉलिसीज़ को तैयार करना है। अगला आर्टिकल डिस्कस कर रहे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। सभी लोग कह रहे हैं बाइकॉट कर देना चाहिए चाइनीज प्रोडक्ट को, और इवन किया भी जा रहा है। आपको बताएंगे कैसे, तो इससे क्या फ़ायदा है, क्या नुकसान है, आइए इसको हम जानते हैं। यहाँ पर सिलेबस में थोड़ा सा इसको ठीक करेंगे, पेपर, अ, पेपर थ्री में आ जाएगा ये, लेकिन यहाँ पर इकोनॉमी वाला सेक्शन होगा ये, राइट। तो इकोनॉमी के सेक्शन में हम इस आर्टिकल को रख सकते हैं, जो भी इंपॉर्टेंट फैक्ट मिलेगा आपको।
मेन आर्टिकल पर सीधे चलते हैं। तो लगातार बाइकॉट किया जा रहा है चाइना के गुड्स को, और इसमें आपको बता दें कि डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन ने भी ये कन्वे किया है स्टेट ओन्ड बीएसएनएल ने, it must not use Chinese made equipment. कोई भी ऐसा नेटवर्क अपग्रेडेशन प्लान जो है जिसमें चाइनीज़ प्रोडक्ट का इस्तेमाल किया जाता है उसको नहीं यूज़ किया जाएगा। साथ में जो प्राइवेट मोबाइल सर्विस प्रोवाइडर्स हैं उनको भी कहा जा रहा है कि चाइना के बने हुए किसी भी इक्विपमेंट पर अपनी डिपेंडेंसी को वो कम करें, लगातार कम करें, उनसे ये कहा जा रहा है। और एक बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट है, आपको पता चल गया होगा, एक कंपनी है चाइना की, एक इंजीनियरिंग कंपनी है जिसको कि कॉन्ट्रैक्ट मिला था इंडियन रेलवे का, और इंडियन रेलवे ने उस कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल कर दिया है। हालांकि इसके पीछे वो कुछ बहुत सारे अलग-अलग रीजंस को प्रोवाइड कर रहे हैं इंडियन रेलवे, लेकिन यहाँ पे इसको जोड़ा जा रहा है अभी के इस इवेंट से जो इंडिया चाइना के बीच में माहौल पैदा हुआ है लद्दाख में, और उसके बाद ही इस एग्रीमेंट को कैंसिल किया गया है। लेकिन वहाँ पे कई सारे अलग इश्यूज़ को बताए गए हैं कि क्यों इस एग्रीमेंट को कैंसिल किया गया है, क्या लापरवाही है चाइना ऑफिशियल्स की तरफ से, क्या दिक्कतें आ रही हैं, इस वजह से इंडियन रेलवे ने इसको कैंसिल किया है। तो इस तरीके से आप देख रहे हैं कि boycott of Chinese product and obviously contract लगातार बढ़ते जा रहे हैं और इसकी अपील भी पूरे देश में चल रही है। Its own set of consequences. देखिए ये हम यहाँ पे कॉन्सिक्वेंस डिस्कस करेंगे तो कॉन्सिक्वेंस में आर्टिकल जो है वो इसका नेगेटिव एस्पेक्ट शो कर रहा है कि जब हम बायकॉट कर रहे हैं तो उससे क्या नुकसान भारत को हो सकता है। लेकिन इसका दूसरा भी एस्पेक्ट है जो आपको खुद में ध्यान रखना है कि कई बार ऐसा होता है जब भारत की सॉवरेंटी की बात आती है, जब भारत के रिस्पेक्ट की बात आती है तो ऐसे कदम उठाने पड़ते हैं। और सबसे बड़ी बात है, भारत एक इमर्जिंग मार्केट है, ये बात हर किसी को समझनी होगी, ये बात चाइना, अमेरिका और हर उस बड़े देश को समझनी होगी जो अपने यहाँ पर ट्रेड को बहुत आगे फैलाना चाहते हैं, बढ़ाना चाहते हैं कि भारत उनको कितना बड़ा मार्केट प्रोवाइड करता है। तो उस एंगल से भी आपको सोचना है। खैर आर्टिकल का जो एंगल है उसको देखते हैं। आर्टिकल का मानना है कि इसके अपने कुछ इकोनॉमिक कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं, जैसे कि क्या कॉन्सिक्वेंसेस हैं इसको देख लें। India is dependent on Chinese product, जैसे कि uh, जो मेक इन इंडिया हम कॉन्सेप्ट लेकर के आ रहे हैं उसमें चाइना के प्रोडक्ट पर इलेक्ट्रॉनिक्स से लेकर के फर्टिलाइज़र तक पे भारत की जो कंपनियां हैं वो काफ़ी ज़्यादा डिपेंडेंट होती हैं। और अगर हम किसी भी तरीके का इंपोर्ट कम करते हैं, रिड्यूस करते हैं या बायकॉट करने का प्लान बनाते हैं, चाहे वहाँ पर हम टैरिफ को बढ़ा दें या जो नॉन टैरिफ बैरियर्स है उसको वहाँ पर लगा दें, आपको याद है हमने डिस्कस किया था कि नॉन टैरिफ बैरियर में क्या क्या आता है, टैरिफ बैरियर में टैरिफ बैरियर में तो सीधा टैक्स वगैरह को रेज कर दिया जाता है, नॉन टैरिफ बैरियर में अलग एंगल्स को यूज़ किया जाता है। तो अगर आपको याद आ रहा हो कि नॉन टैरिफ बैरियर का एग्जाम्पल क्या है तो आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा, ठीक है। सो, यहाँ पे हम ऐसे स्टेप्स को ले सकते हैं, अगर ऐसा करते हैं तो ऑब्वियसली जो इंडियन कंपनीज हैं उनको नुकसान हो सकता है। किसी भी तरीके के जो कैपिटल गुड्स को इंपोर्ट किया जाता है, खास करके जो इंटरमीडिएट प्रोडक्ट, जैसे हम कोई भी सामान की मैन्युफैक्चरिंग करते हैं उस मैन्युफैक्चरिंग में लगने वाले जो सामान हैं, जैसे आप अपना कोई भी मोबाइल ही चेक कर लीजिए या आपके पास जो भी इलेक्ट्रॉनिक आइटम है उसको आप चेक कीजिए, तो हो सकता है कि पूरा सामान चाइना का ना हो लेकिन उसमें कुछ ना कुछ ऐसे प्रोडक्ट लगे हुए होंगे जो मेड इन चाइना होंगे। तो आज हमारी डिपेंडेंसी इतनी ज़्यादा है चाइनीज़ प्रोडक्ट पर, उसके लिए बहुत सारे कारण हैं। चाइना ने यहाँ के मार्केट को कैप्चर किया है, सामान सस्ते दामों पर प्रोवाइड करता है और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं। तो अगर वो रिस्ट्रिक्शंस लगाए जाते हैं तो ये क्या करेगा, डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग को अफेक्ट करेगा, जो यहाँ की कॉम्पिटिटिवनेस है उसको अफेक्ट करेगा, यानी कि जो हमारे डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरर हैं उनको समस्या आ सकती है, ठीक है। तो इनका ये कहना है। दूसरा एंगल ये क्या लेते हैं, दूसरा एंगल लेते हैं कि भारत में बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट चल रहे हैं जिसमें कि चाइना की कंपनी इन्वेस्ट करती है, जैसे कि जोमेटो, पेटीएम, बायजूस, ओला कैब्स, ये सारे जो हैं जो भारत में चल रहे हैं उसमें इन्वेस्ट करती है चाइनीज़ कंपनी अलीबाबा, टेनेंस, ये सारे हैं। अब अगर हम यहाँ पे कोई भी इस तरीके का स्टेप उठाते हैं तो हो सकता है कि उसका एक अलग कॉन्सिक्वेंस इन कंपनियों को भुगतना पड़ेगा और उनकी जो जो उनका इन्वेस्टमेंट है वो रुक सकता है, ठीक है। तो ये एक एस्पेक्ट यहाँ पर दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन आपको दूसरा वाला एस्पेक्ट भी क्लियर होना चाहिए कि some time it required, some time it necessary to show to show the strength of the country, कि अगर आप किसी भी तरीके से हमें झुकाने की कोशिश करते हैं, किसी भी तरीके से भारत को कमज़ोर समझने की कोशिश करते हैं, तो it is not like that at all. आपको भी इसका बहुत बड़ा खामियाजा भुगतना पड़ेगा। आपको बता दें, हमने एक दिन डिस्कस किया था कि जितना इम्पोर्टेंट किसी भी देश के लिए एक्सपोर्ट होता है ना, उतना ही उतना ही इम्पोर्टेंट किसी भी देश का इम्पोर्टर होना भी होता है। तो हमेशा ये ज़रूरी नहीं कि आपके यहाँ से बहुत ज़्यादा एक्सपोर्ट हो रहा है तो आप बहुत ही फेवर कंडीशन में है, फेवरेबल कंडीशन में है। अगर आपके यहाँ पे बहुत इम्पोर्ट होता है तब भी आप फेवरेबल कंडीशन में होते हैं। निगोशिएट निगोशिएटिंग कैपेसिटी जो है वो आपकी काफ़ी तगड़ी हो जाती है। आपको याद होगा चाइना ने ऑस्ट्रेलिया को भी धमकाया था कि अगर आपने वो जो रिजोल्यूशन आया था अभी कोरोना वायरस के के लिए जो रिजोल्यूशन लाया जा रहा था डब्ल्यू एच ओ में, जिसको कि लाने से चाइना मना कर रहा था, ऑस्ट्रेलिया को उसने धमकी भी दी थी कि हम आपके यहाँ से इम्पोर्ट को बंद कर देंगे। तो इस तरीके से ये जो धमकी है सिर्फ चाइना ही नहीं दे सकता, भारत के पास भी इतनी कैपेबिलिटी है, उस चीज़ को भारत भी शो करना यहाँ पर चाह रहा है। और लेकिन हाँ, ये दूसरा एंगल जो है आंसर राइटिंग में चूंकि हम इसको लिखना पड़ेगा हमें, जब भी हम क्रिटिकल एनालिसिस करेंगे, एनालिसिस करेंगे, डिस्कस करेंगे, तो वहाँ पर इन ऐसे चीज़ों को भी हमें दिखाना है कि एक एंगल तो ये है और दूसरा एंगल इसका ये है, ठीक है। सो कंक्लूजन में कहा जा रहा है कि अभी सबसे ज़्यादा ज़रूरी है डोमेस्टिक कैपेबिलिटीज़ को बढ़ाने की, सबसे ज़्यादा ज़रूरत है जो लॉन्ग पेंडिंग लेगिस्लेशंस लाए जाने थे जिससे कि हमें स्ट्रक्चरल रिफॉर्म करने में सहायता मिलेगी, हम डोमेस्टिक कंपनियों को अच्छी पोजीशन पर ले जा पाएंगे, उसको लाने की ज़रूरत है। India's strategy should be to boost manufacturing competitiveness, तो उस तरफ भारत को सोचने की ज़रूरत है, उस तरफ स्ट्रेटजी को लाने की ज़रूरत है। ये जो बायकॉटिंग चाइनीज़ प्रोडक्ट है will be heavy and may even the counter productive, इनका कहना है कि ये नुकसान पहुंचा सकता है, काउंटर प्रोडक्टिव लॉन्ग टर्म में हो सकता है, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स था, आई होप क्लियर हो गया होगा। हाँ, कमेंट करना मत भूलिएगा, कैसा लगा ज़रूर बताइए, बहुत अच्छा लग रहा है और ख़ास करके अभी तो इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है फ्रेंड्स। एंड रियली आपके सपोर्ट के बिना बहुत मुश्किल है कि मैं इस चीज़ को कंटिन्यू करूँ, तो प्लीज़ आप लोग uh, मेरे साथ रहिए, इसको शेयर कीजिए, जितने ज़्यादा लोगों को शेयर करेंगे, जितने ज़्यादा लोग जुड़ेंगे, उतना ही वो हमें रिकॉग्नाइज़ करेंगे और हमें पहचान जाएंगे। बस हमें उन तक पहुँचने की ज़रूरत है। तो अब आइए आंसर राइटिंग का क्वेश्चन देख लेते हैं। पहला सवाल देखिए क्या पूछा गया, to what extent do you think that India China swapping of land can be a fruitful strategy to resolve their boundary dispute and ensure peach on Indo China border, discuss. अभी हमने जो पहला वाला आर्टिकल डिस्कस किया था ना, उसी पर, उसी के तर्ज पर ये क्वेश्चन फ्रेम किया गया है। तो आपको उसी के एंगल से लिखना है, कुछ फैक्ट्स डालने हैं कि कैसे वहाँ से प्रपोजल आता है, पैकेज आता है, नेहरू जी को प्रपोजल दिया जाता है, इसके बारे में थोड़ा आप और जो अटल बिहारी वाजपेयी जी के गवर्नमेंट थी उस समय के इवेंट को भी पढ़ सकते हैं कि उस समय में क्या हुआ था, वहाँ पर क्या प्रपोजल भारत की तरफ से लाया गया था। उसके बाद इसमें आप उसके कॉन्सिक्वेंस के बारे में लिख सकते हैं कि क्या पॉजिटिव कॉन्सिक्वेंस हो सकते थे, ठीक है। तो ये चीज़ें आप लिख के और अपना आंसर फ्रेम कर सकते हैं। शुरू कीजिए, ज़रूरी नहीं है कि आप बहुत अच्छा, एक्चुअली में बहुत अच्छा आंसर कुछ नहीं होता है, आंसर हमेशा कंपेरेटिव होता है, राइट। तो आपको शुरू करना बहुत ज़रूरी है। दूसरा सवाल आपसे पूछा गया, India China immediate boundary dispute will strengthen Atmanirbhar Abhiyan scheme of India. तो ये जो boundary dispute है इसमें क्या हो रहा है, ध्यान से इसको सोचेंगे अलग एंगल से। तो ये जो बायकॉटिंग ऑफ प्रोडक्ट हो रहा है ना, कि आप बंद करो, हम बाकी एग्रीमेंट्स को कैंसिल कर रहे हैं, कॉन्ट्रैक्ट को कैंसिल कर रहे हैं, भारत चाइना के प्रोडक्ट को नहीं लाने दे रहे हैं, तो हम इससे क्या करेंगे? इसके बाद हम अपने भारत की तरफ ही तो देखेंगे कि ये जो सामान है वो भारत में मिल रहा है कि नहीं, और अगर नहीं मिल रहा है तो उसके लिए हमें कैसे उसको लाना है, क्या लेगिस्लेशन इसको स्ट्रांग बनाने की ज़रूरत है। तो कहीं ना कहीं ये भारत का जो प्रोजेक्ट है Atma-Nirbhar Abhiyan, उसको हेल्प कर सकता है। तो उस एंगल से आपको आंसर लिखना है और इस तरीके से बहुत ही सिंपल सिंपल क्वेश्चंस हैं, प्लीज़ ट्राई it.
आइए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आज का देखते हैं, फिर कल के क्वेश्चन का आंसर भी देख लेंगे। गालवान रिवर पर है, दो स्टेटमेंट पूछा गया है। It originate in the area of Samjoling on the eastern side of the Karakoram range. It is one of the upstream tributary of Indus river. Answer बताइएगा कमेंट बॉक्स में। दूसरा सवाल है, Shipki La is situated which of the following state, बताना है स्टेट का नाम। और ये जो लेक है क्या वो इसी जगह पर है? शोमोरेरी लद्दाख में है, चंद्रताल हिमाचल प्रदेश में और पोंगोंग शो लद्दाख में। इसको सही आंसर आपको बताना है और कमेंट करना है कहाँ पर, कमेंट बॉक्स में। आइए कल के क्वेश्चन का आंसर देख लेते हैं। दौलत बेग ओल्डी पर आपसे सवाल पूछा गया था, दो स्टेटमेंट पूछा गया था। सुल्तान शाहिद खान के नाम पर इसका नाम रखा गया है, दौलत बेग ही उनका नाम था, तो बिल्कुल सही स्टेटमेंट है ये। और दूसरा स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है। आपको कल मैंने इमेज भी दिखाई थी कि एग्जैक्टली कहाँ पर ये लोकेटेड है दौलत बेग ओल्डी, यहीं पर रोड कंस्ट्रक्ट किया गया है, चाइना को खुन्नस आई और फिर ये सिचुएशन आज अराइज हो गई है इंडिया चाइना के बीच में। तो इसका आंसर क्या होगा? सी, दोनों स्टेटमेंट सही हैं। और फिर आपसे एक सवाल पूछा गया था, श्योक रिवर किसकी ट्रिब्यूटरी है? गंगा, सतलज, काली रिवर किसकी? None of them. D is the right answer because answer is Indus river. Indus river की ट्रिब्यूटरी है श्योक, याद रखिएगा। अगला सवाल पूछा गया था कि फार्मर्स प्रोड्यूस में क्या क्या आता है, तो ये तीनों चीज़ें हैं जो फार्मर्स प्रोड्यूस में आते हैं, ये आपको याद होना चाहिए। आंसर होगा डी, बिकॉज तीनों आंसर इसके सही गिवन है। और अगला सवाल पूछा गया था ऑर्डिनेंस पर, ऑर्डिनेंस में दो स्टेटमेंट और ये दोनों स्टेटमेंट एक्चुअली में सही थे। इलेक्ट्रॉनिक, इलेक्ट्रॉनिक ट्रेडिंग ऑफ फार्मर्स को परमिट कर दिया गया है और प्रोहिबिट किया गया है इस ऑर्डिनेंस के माध्यम से किसी भी तरीके के मार्केट फी या सेस को लगाने से स्टेट गवर्नमेंट को। तो सी इसका आंसर होगा, सही स्टेटमेंट था। तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच. काम तो पता है ना क्या करना है, लाइक कर देना है, सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन प्रेस करना है, नया चैनल है और इसको प्रमोट करना है। अगर स्टेटस पे लगाएंगे तो खुशी मिलेगी। कल मुझे बहुत अच्छा लगा था, मैंने देखा कि आ, मेरे जो कॉन्टैक्ट लिस्ट में थे उसमें when I go to the status on the WhatsApp and I saw कि सभी लोगों ने वो स्टेटस लगाया हुआ था and I was really feeling very happy कि you guys are loving me and इस चैनल को इतना पसंद कर रहे हैं और हमारे साथ हैं, यही बहुत बड़ी बात है दोस्तों। तो प्लीज़ आज भी आपको करना है, ये काम हमें लगातार करना है जब तक कि हम उसी मुकाम पे नहीं पहुंच जाते जहां पर हमने अपने उस चैनल को उठाया है। तो चलिए फिर कल फिर मिलते हैं। आज का आंसर ज़रूर कीजिएगा कमेंट बॉक्स में जितने सवाल आपसे पूछे गए हैं। सो थैंक यू, कल फिर मिलते हैं।